मुलक दास जी को सच्खंड लेकर गए फिर उनको वापस छोड़ा उसके बाद मुलक दास जी कहते है जैपोरे मन शाहिब नाम कबीर जैपोरे मन परमे सवर नाम कबीर एक समय गुरुबन सी वजाई का लंदरी के तीर एक समय गुरुबन सी वजाई का लंदरी के तीर सुर नर्म निजन ठकत वहेवा रुक ग्यादरी या नीर जैपोरे मन परमे सवर नाम कबीर दोहु दीन का जगडा छड़ गया तेनक न धरते दीर कोई गड़ कोई अगन जलावे ढूंडया ना पायो सरीर जैपोरे मन परमे सवर नाम कबीर अमर लोक से सत्गुरु आये काटन यमक जंजीर अमर लोक से सत्गुरु आये काटन काल की जंजीर दास मलूक सलूक कहते है खोजो खसम कबीर जैपोरे मन परमे सवर नाम कबीर जैपोरे मन साहब नाम कबीर अमरुक दास जैपोरे मन उस परमेश्वर नाम कबीर का नाम जपो उस परमात्मा ने जो मंतर दिया उसका जाप करो एक समय गुरु बंसी बजाई कालंदरी के तीर कालंदरी कहते है यमना को एक समय परमात्मा मत्हुरा में गए धरमदास जी ने कहा बगवन वो स्रीकरसन जी के पुजारी थे धरमदास जी ने कहा बगवन स्रीकरसन बगवान थे या गवें चराया करते थे और ऐसे ऐसे बहुत सी और जमना के अंदर नाया करते थे वो ऐसी बंसुरी बजाते थे गवे भी खिची आ जाती थी गवाल बाल भी उसकुन के मुख की तरफ देखते रह जाते थे तो परमात्मा ने कहा ठीक अबच्चा क्या बंसुरी बजाने से और गवे और गवाल बालों के खिचे आने से ही भगवान सिद होता है ने-nei वो तो बगवान थे वो तो बगवान थे लालाजी था ने आप परमात्मा ने सोचा भी बोले भगत को कैसे सपनी designed कौंसे तरीके अपना हूं क्योंकि परमान बिन अब जीव बहुत देर से मानता है तो परमात्मा ने कहा भी वो जमना कहा की जी तर थोड़ी सी दूरी पर हुआ चलते हैं अब परमात्मा ने ऐसे हाथ किया एक बंसुरी आगी अपने अप ये बंसुरी बोझाते हैं और परमात्मा ने जब सुर्व भर्याबन सुरीका पूरे बिर्मंडों में गूंज गई उपर से देवता लोग आकर भी चारों तरफ आकास में सामने सुनने के लिए अपने अपने वहाँनों पर खड़े हो गए धरमदास्ती देखने लगे कि इस होपन है या क्या है फिर क्या देखते हैं कि जमना नदी का जो जल बह रहा था पर वहाँ वह भी रुक गया उस मालिक की उस बनसुरी की धुन सुरने के लिए धरमदास हक का वक का रह गया और चर्णों में गिर गया तो पुन्यात्मों मुलक दास्ती उस तीज का वरणन करते हैं एक समय गुरुबंसी बजाई का लंदरी के तीर सुर नरम निजन ठकत वहेवो रुक गया दरी और नीर जपरे मन समरत नाम कबीर